Hello everyone, welcome back to Teachers Adda By Target ABHI. Welcome back to another video that is related to your BPSC examination. So जब भी कोई एस्पिरेंट किसी एक एग्जामिनेशन की तैयारी करता है, ठीक है, हम तैयारी कर रहे हैं क्योंकि हमें अपनी जीवन याचिका, जीवन कहीं ना कहीं बिताना है, ठीक है, एक हमें वर्क क्यों चाहिए होता है बेसिक नीड्स के लिए, ठीक है, यस और नो। तो जब भी किसी ना किसी एग्जामिनेशन की हम तैयारी करते हैं, हमारे दिमाग में सबसे पहले सवाल आता है कि यार इसका जो ग्रेड पे है वो कितना है, जो सैलरी हमें मिलने वाला है वो कितना क्या रहने वाला है, ठीक है। सो आज इस पर्टिकुलर वीडियो में बीपीएससी से रिलेटेड जो भी आप लोगों के टीचर वैकेंसी आती है अलग अलग लेवल की, उसके जो आप लोगों के पेमेंट का जो ग्रेड है एज वेल एज जो आप लोगों को जितना भी सैलरी मिल रहा है उसमें क्या डिवीजन रहने वाला है, कितना आप लोग के अलाउंसेस में जाता है, कितना आप लोग का एचआरए वगैरह में जाता है, वो सब लोग हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं, ठीक है। ये जो डेटा आप लोगों का ले लिया है वो लास्ट पीडीएफ जो भी आप लोग के बीपीएससी के उससे कहीं ना कहीं लिया हुआ है। तो सैलरी की अगर मैं बात करूँ तो बात करते हैं यहाँ पे हम लोग बिहार के प्राइमरी स्कूल टीचर की सैलरी के बारे में। सो आप लोग का जो पे का जो बैंड रहने वाला है वो रहने वाला है forty four nine, forty four nine hundred से one lakh forty two four hundred, ठीक है। मैं आप लोग को बता दूं जो आपको एचआरए मिलता है वो नौ परसेंट से लेकर सत्ताईस परसेंट मिलता है, depends on the city. Tier one है, टीयर टू है, टीयर थ्री है, ठीक है। जो भी टीयर वन सिटीज़ रहेंगे आप लोगों के बिहार स्टेट में, ठीक है, वहाँ पे आप लोगों को twenty seven percent H R A मिलेगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे रहने का कॉस्ट, कॉस्ट ऑफ लिविंग कहीं ना कहीं ज़्यादा हाई रहने वाला है, ठीक है, यस और नो। सो आप लोग देख लेना टीयर वन में कौन कौन सी आती है, उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को ट्वेंटी सेवन परसेंट वहाँ पे मिलने वाला है। बेसिक पे जो रहने वाला है इसका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रहने वाला है, मतलब ये आपका बेसिक पे है, इसके अलावा अलाउंसेस अलग होते हैं। बेसिक पे का ही फोर्टी टू परसेंट आप लोगों का डीआरएनएस अलाउंस में मिलेगा, डी आप लोगों का वहाँ पे मिलेगा। उसके साथ में आप लोगों को थाउजेंड रुपीज़ का मेडिकल अलाउंसेस भी मिलते हैं। नेट सैलरी जो आप लोगों की बनती है उसके बाद में फोर्टी थाउजेंड सिक्स थर्टी बनती है। ये है आप लोगों के प्राइमरी लेवल के टीचर के साथ में, ठीक है, राइट। और आपका पेंशन फंड भी जाएगा आप लोगों के पीपीएफ और उन सब में पैसा भी कहीं ना कहीं जाने वाला है इसी से, यस और नो। सो आप लोग का ये जो नेट सैलरी बनता है ये भी अच्छा खासा फोर्टी थाउजेंड अपने आप में कहीं ना कहीं कम नहीं होता है। अगर मैं बात करूँ अपर प्राइमरी टीचर की, सो उनका जो बेसिक पे रहने वाला है उससे थोड़ा सा ज़्यादा रहने वाला है, that is gonna be twenty eight thousand. जो आप लोग का एचआरए मिलेगा वो अप्रॉक्स टू टू फोर जीरो, ठीक है, that also depends on number of cities, ठीक है, तो राइट, तो ये वेरी कर सकता है एचआरए आप लोग का जिस सिटी में आप पोस्टेड है उसके अकॉर्डिंग। डीए यहाँ पे कहीं ना कहीं यहाँ पे बता रखा है, ठीक है, मेडिकल अलाउंसेस बता रखे हैं और नेट सैलरी कहीं ना कहीं आप लोगों की फोर्टी फाइव थाउजेंड के अराउंड कहीं ना कहीं पड़ती है। अगर मैं बात करूं हमारे जो Computer Science में जो पोस्ट आती हैं वो बेसिकली सेकेंडरी और हमारे पास में सीनियर सेकेंडरी टीचर्स के लिए आती हैं, ठीक है। सो उनको कितनी क्या सैलरी मिलेगी, उनका सैलरी ब्रेकअप कैसे क्या रहने वाला होगा, ठीक है। अगर मैं आप लोगों के लिए बात करूँ बेसिक पे के बारे में, थर्टी वन थाउजेंड आपका बेसिक पे रहने वाला है। H R A will be varying, ठीक है, एट परसेंट के हिसाब से हम लोग टू फोर एट जीरो लेके चलते हैं, एट परसेंट एच आर ए सबसे मिनिमम एच आर ए, ठीक है।
जो आप लोग का डीए करंटली जो रहने वाला है वो फोर्टी टू परसेंट रहने वाला है, दैट ऑल्सो वेरीज, ठीक है। गवर्नमेंट बार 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 रेगुलेशंस और लेके आती रहती है कि आपका डीए बढ़ गया, इतने परसेंट से बढ़ गया है, वो सब चीज़ों का। तो तेरह हज़ार आप लोग का डीए मिलेगा, ठीक है। सीटी आप लोग को मिलेगा टू वन फोर थ्री, ठीक है। मेडिकल अलाउंसेस आप लोग को मिलेंगे थाउजेंड रुपीज़, और तो उसके बाद में आपकी जो नेट सैलरी बनती है वो अप्रॉक्स फिफ्टी थाउजेंड के अराउंड बनती है। फिफ्टी थाउजेंड इनिशियल टाइम पे नेट सैलरी कम नहीं होती, ठीक है, यस नो। सो आप लोगों का रहने वाला है, राइट। तो सेकेंडरी टीचर सैलरी ये रहने वाली है। अगर मैं बात करूं आप लोगों के सीनियर सेकेंडरी की, तो उनकी इस पर्टिकुलर रैंक में सबसे हाईएस्ट सैलरी कहीं ना कहीं हमें देखने को मिलती है, ठीक है। सो उसका जो बेसिक पे रहने वाला है वो रहने वाला है thirty two thousand, not so less, ठीक है, अच्छा अमाउंट है। एच आर ए अगर आपका ट्वेंटी सेवन परसेंट अगर आपको मिल रहा है, ठीक है, तो इसका ट्वेंटी सेवन परसेंट आप लोग निकाल सकते हैं कितना होगा, ठीक है। डियरनेस अलाउंस आपको फोर्टी टू परसेंट मिलेगा, ठीक है, that is gonna be like thirteen thirteen thousand four hundred and forty rupees. C T आप लोग का कट जाएगा, कहीं ना कहीं मिलेगा two one three zero. Medical allowances thousand rupees हर एक तरह के एम्प्लॉय को मिलते हैं, ठीक है। सो ये नेट सैलरी आपकी बढ़ जाएगी अगर आपका एच आर ए किस पर्टिकुलर कैटेगरी में है उसके हिसाब से, ठीक है, राइट। तो ये थी आप लोग के सैलरी से रिलेटेड बात, राइट। अगर कोई भी नई रूल्स रेगुलेशंस आती हैं सो वो आप लोग चेक करते रहना, ऑलरेडी क्या बोलते हैं प्लेटफॉर्म पे उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आएगी। बिहार सरकार के अंदर अगर कोई भी चीज़ें बदलाव होती हैं कि हाँ ठीक है हम इतना अलाउंस इसका दे रहे हैं, ठीक है, मेडिकल अलाउंस में हमारे कोई भी वेरिएशन है, कुछ भी एक्सरसाइज अगर आपके अलाउंसेस में अगर घटौती होती है या फिर बढ़ोतरी होती है, ठीक है, वो सभी चीज़ें आप लोगों को जो बीपीएससी है और स्पेशली जो हमारे पास में बॉडी है, ठीक है, वो आप लोगों को कहीं ना कहीं उसके बारे में रेगुलरली अपडेट देते रहेंगे, ठीक है। तो आप लोग उनसे भी कहीं ना कहीं कनेक्टेड रहना। और एक बार अगर आप जॉब लग गए ना तो ये सब चीज़ें तो बहुत आ, मतलब वो हो जाती हैं, like the moment you get this selection आप रिटर्न एक क्लियर कर लेते हैं, ठीक है, फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ये सब चीज़ें, ठीक है, तभी आप लोग को पता चल जाता है कि हाँ कितना क्या ग्रेड पे है, क्या आप लोग को मिलने वाला है, राइट, क्योंकि उसमें सारी चीज़ें कहीं ना कहीं आप लोग के मेंशन होती है। तो ये थी कहानी आप लोगों के एक सैलरी रिलेटेड बात की, ठीक है। एक ओवरऑल यहाँ पे ब्रेकअप दे दिया है कि अलग अलग क्लासेस के हिसाब से आप लोग देख सकते हैं कि आप लोग का बेसिक पे कितने रहने वाला है, डियर अलाउंस कितना रहने वाला है, ठीक है, एच आर ए कितना रहने वाला है, सी टी कितने वाला है, आप लोग को मेडिकल कितना रहने का, आपका जो पी एफ कटेगा वो कितना पीएफ कटेगा, ठीक है, तो ग्रॉस सैलरी कितनी बनती है और उसके अंदर पीएफ कटने के बाद में आप लोगों की नेट सैलरी कितनी बनती है। आप लोगों का जो पीएस पीएफ का पैसा है ना, प्रोविडेंट फंड का जो पैसा है कहीं ना कहीं वो आप लोगों के at the time of retirement मिलता है। सिंस आप लोगों का जो अब ठीक है आप लोगों को पेंशन नहीं मिलती, ठीक है, तो पेंशन फंड के अंदर, ठीक है, राइट, अब इसके अंदर क्या आपका पेंशन फंड जा रहा है ऑलरेडी, तो ये सब पैसा विद इंटरेस्ट आप लोगों को रिटायरमेंट के टाइम पे मिल जाएगा, ठीक है। सो ये आप लोगों का ब्रेकअप है। सो, मेरी एडवाइस ये रहेगी, अगर आपके पास में अपॉर्चुनिटी है और क्वालिफिकेशन कैपेबिलिटीज़ है तो आप लोग हमेशा जो हायर रैंक है, ठीक है, उसके लिए तैयारी करें। आप लोग सी, सीनियर सेकेंडरी या सेकेंडरी के लिए कहीं ना कहीं तैयारी करें तो उसका पे स्केल भी कहीं ना कहीं अच्छा होता है और आगे भी और ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ आप लोग को मिलती हैं, ठीक है।
आगे प्रमोशन बेस्ड अपॉर्चुनिटी, ठीक है, धीरे धीरे आप लोग अपग्रेड करेंगे, एक दिन आप लोग वाइस प्रिंसिपल, प्रिंसिपल भी बनेंगे, प्रिंसिपल भी बनेंगे, ठीक है। कल को अगर आप लोग प्रिंसिपल बन गए, थोड़ा कार्यक्रम, अ, कार्यकाल आप लोगों ने प्रिंसिपल की तरह निभा लिया, तो आप लोग एडमिनिस्ट्रेशन में कहीं ना कहीं जा सकते हैं, आप लोगों की दूसरे डिपार्टमेंट भी शिफ्टिंग होती रहती है, ठीक है। तो एक्सपोजर आपको काफ़ी बेहतरीन तरीके से और काफ़ी हाई लेवल पर मिलेगा अगर आप ऑलरेडी पहले हाई, अ, मतलब क्लासेस को अगर आप पढ़ा रहे होंगे, ठीक है। सो मेरी रिक्वेस्ट और मेरी एक सजेशन आप लोगों को ये रहेगा, अगर आपके पास में क्वालिफिकेशन है, टाइम पीरियड है, सब कुछ है, तो आप लोग हमेशा हायर जो भी आप लोगों की क्लासेस है उसकी तैयारी करें, ठीक है। अगर आप हमारे साथ में जुड़ना चाहते हैं BPSC Tre के साथ में, तो दो, अ, तारीख से आप लोगों का दो जुलाई से हमारा बैच शुरू हो रहा है, जिसमें मैं सी, सी प्लस प्लस ये सभी चीज़ें कंटेंट आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। सो आप लोगों को ध्यान रहे कि सेकेंड ऑफ जुलाई से हम अपना बैच शुरू कर रहे हैं, सेकेंड ऑफ जुलाई से हम लोग अपना बैच शुरू कर रहे हैं, ठीक है, और जिसमें हम लोग सी, सी प्लस प्लस, ठीक है, ऊप्स ऐसी चीज़ें लाइव मोड पे पढ़ेंगे। तो अगर आप लोग को ऐसा लगता है कि सी प्लस प्लस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऊप्स कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है, अगर इसका कंटेंट हमें पता होता तो that would have been great, तो इसके लिए आप लोग हमारे साथ में जुड़ सकते हैं, राइट। और ये सारे सेशंस आपको लाइव मिलेंगे। इन सब के अलावा जो भी आप लोगों के सेशंस रहेंगे पेपर वन और पार्ट वन और पार्ट टू के, वो आप लोगों को रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिलेंगे। लाइव प्लस रिकॉर्डेड आपका पूरा का पूरा मोड रहने वाला है। इसके साथ में टेस्ट सीरीज का प्लान भी इसी में इंक्लूड होगा, टेस्ट सीरीज का प्लान भी इसी में इंक्लूड रहेगा, तो आप लोग उस चीज़ का ध्यान रखें, टेस्ट सीरीज का प्लान भी इसी में इंक्लूड रहेगा। अगर आप लोग हमारे साथ बीपीएससी के साथ नहीं जुड़ना चाहते तो आप डी ट्रिपल एस बी के साथ जुड़ सकते हैं टू फोर नाइन नाइन में, सिमिलर फीचर्स उसके साथ में भी रहने वाले हैं। ई एम आर एस की जो प्रॉमिस वैकेंसी आप लोग उसके साथ में भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं टू ट्रिपल नाइन में। तो मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आई एम होपिंग आप सभी लोगों की प्रिपरेशन एकदम सही चल रही है, लाइव क्लासेस ऑलरेडी चल रही हैं आप लोगों के लिए प्लेटफॉर्म पे, तो आप लोग उनके साथ में भी जुड़े रहिएगा। Thank you so much, have a nice day.